नमस्कार साथियों, अभी हम हैं मोरध्वज आश्रम में और ऐसा आश्रम जहां तमाम असाध्य रोगों का sant hanuman das ji maharaj इलाज करते हैं। और ये आश्रम चित्रकूट का सबसे वायरल आश्रम है और ऐसा कहा जाता है कि यहाँ पर तमाम ऐसे असाध्य रोगों का इलाज किया जाता है। तो इसके बारे में एक बहुत बड़ी इन्फॉर्मेशन है। आपका सवाल आ रहा था, बार बार आप पूछ रहे थे कि यहाँ पर कैसे पहुँचेंगे और कैसे यहाँ पर इलाज होता है और किस स्टेशन से पहुँचेंगे, सतना से पहुँचेंगे तो कितना दूर पड़ेगा। कोई कह रहे हैं राजस्थान से आ रहे हैं, बिहार से आ रहे हैं, छत्तीसगढ़ से आ रहे हैं, बॉम्बे से आ रहे हैं लोग, तो वो कैसे पहुँचें, ट्रेन से पहुँच कैसे पहुँच सकते हैं, वायु मार्ग द्वारा कैसे पहुँच सकते हैं, सड़क से कैसे पहुंच सकते हैं। आज की इस वीडियो को देखने के बाद ये सारे सवाल आपके दूर हो जाएंगे। नंबर कैसे लगेगा, ये भी सारी चीज़ें इस वीडियो में देखने को आपको मिलेगी। तो सबसे पहले जो ज़रूरी सूचना है वो आप ये देखिए कि यहाँ पर आप देख सकते हैं कि बारिश हो रही है और बारिश में यहाँ पूरा हरा भरा ये यहाँ पर वृक्ष हैं और यहाँ पर रुकने की व्यवस्था थोड़ी सी कम है। और जो आना आपको कैसे है तो चलिए वो भी आपको बताते हैं कि कैसे आपको आना है। इसके पहले मैं आपको दिखाता हूँ कि जंगल कैसे है, फिर आपको स्टेशन से लेकर के सारी जानकारी सड़क से सड़क कैसे आपको पहुंचना है आज की इस वीडियो में आपको देखने को मिल जाएगी। इस वीडियो को कंप्लीट देखने के बाद आपको दूसरा वीडियो देखने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी और आसानी से आप यहाँ आश्रम तक पहुँचकर अपना समाधान ले सकते हैं sant hanuman das ji के पास।
जो लोग ट्रेन से और उत्तर प्रदेश की सीमा से आना चाहते हैं तो वो सबसे पहले आएंगे चित्रकूट धाम करवी रेलवे स्टेशन, और जो लोग ट्रेन के माध्यम से मध्य प्रदेश सीमा से आएंगे वो आएंगे सतना रेलवे स्टेशन। तो सबसे पहले चलिए चित्रकूट धाम करवी रेलवे स्टेशन से दिखाते हैं। यहाँ से आपको बाहर टैक्सी मिलेगी जो पर्सनल भी आपको वहाँ आश्रम तक ले जाएगी। और यदि आप कम से कम बजट में जाना चाहते हैं तो चलिए जिस तरह हम आपको दिखाते हैं आपको आसानी से उस रूट से आप पहुँच सकते हैं। तो यहाँ से आपको बाहर टैक्सी मिलेगी जहाँ आपको रामघाट के लिए टैक्सी ले लेनी है।
तो साथियों ये है रामघाट मंदाकिनी स्थल, जहां पर आरती होती है रामघाट का रामघाट पर। और यहां पर सबसे पहले आपको hanuman das ji maharaj तक पहुंचने के लिए सबसे पहले आपको चित्रकूट धाम रेलवे स्टेशन जो हमने आपको पहले दिखाया, और उसके बाद यहां तक का जो किराया होता है वो लगभग बीस रुपये पड़ता है प्रति सवारी। तो यहाँ पर सबसे पहले आपको इस टैक्सी स्टैंड पर उतरना है और इसके बाद जो आप यहाँ पर देख रहे हैं कि जो गुप्त गोदावरी की दूरी है वो उन्नीस किलोमीटर है। तो इसके इसके सामने से ही थोड़ी दूर आपको पैदल जाना और फिर मुड़ जाना है। जैसे आप मुड़ेंगे तो वहाँ पर मध्य प्रदेश की सीमा लगती है और मध्य प्रदेश की सीमा पर आपको गुप्त गोदावरी मार्ग जाने के लिए आपको टैक्सी मिलेगी। तो फिर आपको उस टैक्सी में बैठ जाना और फिर लगभग बारह किलोमीटर दूरी तय करने पर आपको paldev उतरना। तो चलिए चलते हैं और आपको आगे की रास्ता दिखाते हैं।
इधर सामने कामतानाथ परिक्रमा के लिए एक मार्ग जाता है और इस साइड आपका जाता है पालदेव गांव के लिए, यानी कि गुप्त गोदावरी मार्ग। जो गुप्त गोदावरी का किराया होगा वो लगभग तीस रुपये तीस रुपये पालदेव जाने तक का होगा एक साधारण किराया, और जो अधिकतम किराया होगा यदि आप पर्सनल गाड़ी लेकर जाना चाहते हैं तो दो सौ रुपये होगा। बहुत सारे लोग सोच रहे होंगे कि चित्रकूट धाम करवी रेलवे स्टेशन यानी कि उत्तर प्रदेश से तो हमने बता दिया, लेकिन हमने अभी मध्य प्रदेश सीमा से नहीं बताया हुआ है। यदि आप सतना रेलवे स्टेशन से आ रहे हैं तो सबसे पहले आपको आना है चित्रकूट धाम करवी के बस स्टैंड पर, जो कि यहाँ पर आप बसें यहाँ पर देख सकते हैं। ज़्यादातर यहाँ पर जो बसें चलेंगी वो प्राइवेट चलेंगी, क्योंकि ये मध्य प्रदेश है, यहाँ पर ज़्यादातर बसें आपको, लेकिन सुविधा अच्छी मिलेगी आपको, ऐसी बसें भी यहाँ पर मिल जाएंगी यहाँ पर आने के लिए। इसके बाद आपको सीधे जाना है सती अनसुईया मार्ग पर, उसके बाद की रास्ता चलिए आपको दिखाते हैं कि कैसे आप वहाँ तक पहुँच सकते हैं। बारिश का मौसम बहुत ज़्यादा है, बारिश यहाँ पर हो रही है। और सती अनसुईया की दूरी यहाँ पर आप देखना चाहें तो चौदह किलोमीटर है यहाँ से स्फटिक शिला दो दशमलव आठ किलोमीटर, और जानकी कुंड यदि आना चाहते हैं तो एक दशमलव पाँच किलोमीटर। जानकी कुंड बीच में पड़ता है, सामने आपको चले जाना है चौदह किलोमीटर तक। और इस तरह से आप पहुंचते जाते हैं। यहाँ पर ओशो अंतर यात्रा आश्रम है और यहीं पर जानकी कुंड अभी पीछे हमारा छूट गया था। इसी रास्ते से आपको सीधे चले जाना है। जैसे ही आप आगे आगे बढ़ते चले जाएंगे तो आपको यहीं पर ग्रामोदय विश्वविद्यालय भी आपको देखने को मिलेगा, कंप्यूटर इंस्टीट्यूट, इस तरह के तमाम इंस्टीट्यूट और कॉलेज आपको बीच में रास्ते पर मिलेंगे और सीधे आपको चले जाना है। जी हाँ साथियों, आपका ये भी बहुत सारा सवाल था कि यदि हम आ रहे हैं तो वहाँ पर रुकेंगे कहाँ पर। तो ये रामघाट है और यहीं पर ये पूरा क्षेत्र रामघाट का आता है, जहाँ पर कई धर्मशाला मिलते हैं, कई यहाँ पर कुटियाँ मिल जाती हैं जहाँ पर आप रह सकते हैं। मिनिमम किराया सौ से डेढ़ सौ रुपये से लेकर प्रारंभ हो जाता है और लगभग दो सौ से पाँच सौ, एक हज़ार, जितनी आपकी स्वेच्छा हो उतना आप यहाँ पर देकर आप ठहर सकते हैं और यहाँ पर आसानी से आप रुक सकते हैं। महाराज जी की आश्रम की बात करें तो चलिए वहाँ पर भी दिखाएंगे कि आपको वहाँ पर कितनी जगह है और वहाँ पर कितने लोग ठहर सकते हैं। और यहीं पर आपको घूमने के लिए भी और कई सारे स्थान मिलते हैं यदि आप घूमना चाहते हैं तो। यहाँ पर आप आरोग्य धाम है जहाँ पर पूरा पानी बहता है माता मंदाकिनी का, तो यहाँ पर आप ठहर भी सकते हैं। देखिए आगे बहुत सुलभ दर्शन होने वाले हैं। यहाँ पर आगे सामने ही हम यहाँ पर यात्रा जा रही है धर्म संतों की, बहुत सारे संतों के दर्शन भी आपको होने वाले हैं। चलिए आपको उनके भी दर्शन कराते हैं।
लगभग दस किलोमीटर की यात्रा करके हम आ चुके हैं सती अनुसुईया के पास और यहाँ से सती अनुसुईया की जो दूरी है वो पाँच किलोमीटर पड़ती है। एरो यहाँ पर आप देख सकते हैं। उसके बाद आपको बात करें गुप्त गोदावरी मार्ग लगभग आठ दशमलव पाँच किलोमीटर पड़ता है, तो आपको चले जाना है सीधे गुप्त गोदावरी मार्ग पर। और यदि आप उधर से आ रहे हैं अपने फोर व्हीलर लेकर और अपने निजी साधन से आ रहे हैं सतना साइड से, तो आप यहाँ से सीधे गुप्त गोदावरी मार्ग के साइड जाएंगे, ना कि आप चित्रकूट के बस स्टैंड की तरफ जाएंगे। तो चलिए चलते हैं। यहाँ से आप देख सकते हैं कि अभी चलेंगे सीधे गुप्त गोदावरी साइड को और यहाँ से काफ़ी दूर पड़ता है। और यहाँ से जो अगली यात्रा है दिखाएंगे कि आपको कहाँ पर रुकना है और फिर कैसे आपको जंगल की तरफ प्रवेश करना है। यहाँ से जो खजुराहो पड़ता है वो लगभग एक सौ इक्यावन किलोमीटर पड़ता है और जहाँ खीरे की खदान मझगांव में है वो सैंतीस किलोमीटर। और गुप्त गोदावरी की बात करें तो लगभग आठ किलोमीटर पड़ता है। तो देखिए आपको गुप्त गोदावरी मार्ग पर सीधे चले जाना है और यहाँ से आप सतना साइड से आ रहे हैं तो आपको सीधे गुप्त गोदावरी मार्ग जाना है यदि आप पर्सनल गाड़ी से आ रहे हैं। यहाँ से सीधे आपको जाना है। फिर चलिए चलते हैं और दिखाते हैं कि जंगल की तरफ कैसे आपको प्रवेश करना है। तो साथियों जैसे ही आप इस मार्ग पर आगे आएंगे तो आपको यहीं पर दिखाई दे जाएगा साइड में ही कि उच्चतर माध्यमिक विद्यालय पालदेव यहाँ पर बना हुआ है। इसको आप देख सकते हैं मेरे पीछे। और यहाँ पर आप देखेंगे तो यहाँ पर एक झोपड़ी टाइप की यहाँ पर बनी हुई है जहाँ पर हल्का फुल्का दुकान भी कभी कभी कोई कोई लगाता है। और यहाँ से ये रास्ता जाता है जहाँ से आप ये मोड़ दिखाई देता है। ये मोड़ जो है थोड़ा सा गड़बड़ रहता है। यहाँ पर जो देखने वाली बात रहती है सबसे बड़ी रहती है कि यहाँ पर जो रास्ता रहता है वो थोड़ा सा गड़बड़ रहता है। तो यहाँ से आप न जाकर थोड़ा और आगे जाएं और आगे वाले रास्ते से आप प्रवेश करते हो, क्योंकि यहाँ से गाड़ी वगैरह फंस सकती है। चलिए मैं दिखाता हूँ कि कैसे यहाँ का रास्ता है। देखिए जंगल का पूरा किनारा है जो यहाँ पर देखिए व्यक्ति भी आ रहे हैं। तो यहाँ पर पैदल यात्रियों के लिए तो ठीक है, लेकिन जो बाइक वगैरह से जा रहे हैं, फोर व्हीलर है, टू व्हीलर है, तो उनके लिए समस्या है। यहाँ पर गड्ढे बने हुए हैं, कई सारे गड्ढे हैं, यहाँ पर आपकी गाड़ी वगैरह फंस सकती है। तो रिस्क न लेते हुए आगे थोड़ा सा और जाएँ और गाँव के साइड से अंदर जाएँ। ये पूरा पालदेव गांव पड़ता है। यहाँ कई रास्ते यहाँ पर छोटे छोटे मिलेंगे, लेकिन जिसमें से आपको डायरेक्ट मिले तो वो रास्ता ये है जहाँ से आप इसमें से डायरेक्ट जा सकते हैं। यहाँ पर ये एक बोर्ड लगा हुआ है, ब्रह्मा कुमारीज राज योग प्रशिक्षण केंद्र, ये पालदेव। यहाँ से आप सीधे जा सकते हैं और ये रास्ता से आप डायरेक्ट पालदेव मोरध्वज आश्रम तक पहुँच सकते हैं।
और ये है पूरा आश्रम का नज़ारा, जहाँ देखिए लोग आते जा रहे हैं, बारिश भी हो रही है। और बीच का वीडियो हम इसलिए नहीं दिखा पाए क्योंकि बारिश बहुत तेज़ होने लगी थी और हमें ये था कि जल्दी से पहुंचना है। यहीं पर दरबार भी लगता है। तो चलिए इस तरह के देखिए लोग यहाँ पर भीड़ लगाए हुए हैं और यहाँ पर अभी महाराज जी पूजा अर्चना से निकले हुए हैं। और यहाँ लगभग पाँच सौ व्यक्तियों के ठहरने की व्यवस्था कही जाती है, लेकिन सही रूप से आप यहाँ पर सौ व्यक्ति ही आ सकते हैं। खाने की यहाँ पर पूरी व्यवस्था है, लेकिन ठहरने की पूरी व्यवस्था यहाँ पर नहीं है, क्योंकि ये जंगल का पूरा क्षेत्र है। तो यहाँ पर आपको सुरक्षित रहना भी पड़ता है। और ये पूरे चारों तरफ का एरिया है जो आश्रम को जाता है। तो इसी तरह वीडियो को लाइक सब्सक्राइब करिएगा और देखते रहिएगा।
और अभी भी कोई सवाल रहेगा हो तो नीचे कमेंट में लिखिएगा, उसका भी रिप्लाई देने की पूरी कोशिश की जाएगी।